number 1 से देखते हैं, कह रहा, if alpha plus beta minus gamma equal to pi and sin square alpha plus sin square beta minus sin square gamma equal to lambda sin alpha sin beta cos gamma, then write the value of lambda, हमें इस lambda का value भी करना, हमार पास क्या दिया है, sin square alpha plus sin square beta minus sin square gamma equal to lambda sin alpha sin beta cos gamma, अच्छा एक हम formula पढ़े हुए हैं, मैं यहां पर लिखता हम formula, हम लोग formula पढ़े हुए हैं किसका, sin a plus b into sin a minus b का, इसका formula मैंने आपको पढ़ा रखा है, प्रूब करा रखा है, यह किसका formula होता है, sin square a minus sin square b का, इसी के according हम लोग यहां पर अभी चलने वाले हैं, तो इसको ऐसी रखने हैं, sin square alpha plus, यहां पर इन दोनों में अब वही formula लगाएंगे, इस formula के according क्या हो जागा, sin beta minus gamma और sin beta plus gamma हो जाएगा, इस formula के according हो जागा ना जी, यहां प्लस में एक बर minus में, और equal to में है lambda, sin alpha, sin beta, cos gamma, एक काम करते हैं, यहां पर अगर हम लोग beta minus gamma के value की बात करें, तो यह क्या हो जागा, पाई minus alpha हो जागा नहीं, इधरा के minus का हो जागा, sin square alpha plus, यहां हो जागा, sin beta minus gamma के value क्या हो जागा, पाई minus का alpha, और यहां पर है आपका sin, जो भी है, beta plus का gamma, equal to में, lambda, sin alpha, sin beta, cos gamma, चलिए, अब यहां पर हम लोग formula लगाते हैं, sin square alpha plus, sin pi minus alpha, sin alpha ही हो जागा, और यहां पर है sin beta plus का gamma, equal to में, lambda, sin alpha, sin beta, और यहां पर हो जागा आपका cos gamma, अब इसके बात देखिए, यहां पर हम लोग क्या करते हैं, यहां में sin alpha common दिख रहा है, यहां common करेंगे, तो यहां बच जाएगा, आपका sin alpha और plus का sin, beta plus का gamma, ठीक है, और equal to में, lambda, sin alpha, sin beta, cos gamma, ठीक है, अब इसके बात देखिए, हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा और चीम लाएंगे, sin alpha, अच्छा, यहां alpha के जगह अपर, alpha के जगह पर एक काम कर सकते हैं, यहां पर लिख सकते हैं, sin alpha के जगह देखिए क्या करते हैं, पाई, माइनस, अच्छा, alpha के वैलू, उपर वाले टाम से ले लेते हैं, alpha के वैलू, क्या हो जगह पाई, बीटा माइनस, गामा, ठीक है, बीटा माइनस, गामा, और पलस का यहां पर, sin, बीटा, पलस, गामा, एकवल टू में, lambda, sin, alpha, sin, बीटा, कॉस, गामा, ठीक है, अब यहां पर देखिए क्या हो जागा, sin, अल्फा, यहां देखिए, इसका फॉर्मूला हो जागा है, यहां पर, sin, बीटा, माइनस, गामा, और पलस का sin, बीटा, पलस, गामा, ठीक है, और एकवल टू में, पाई, sin, अल्फा, sin, बीटा, कॉस, गामा, आगे, सॉल्व करते हैं, पर देखिए, यहां फिर वही फॉर्मूला गया, sin, a, पलस, b, और पलस, sin, a, माइनस, b, क्या, ठीक है, चरिए, तो, क्या हो जागा है, यहां पर, इसके जगा पर क्या जागा, 2 sin, बीटा, कॉस, गामा, sin, a, पलस, b, और पलस, में, sin, a, माइनस, b, क्या, अगर हमने, दोनों का फॉर्मूला एक साथ, यूज़ करेंगे, तो, यहां पर, यहां देखो, इसका क्या होगा, साइन, बीटा, कॉस, गामा, साइन, बीटा, कॉस, गामा, और माइनस का, कॉस, बीटा, साइन, गामा, और यहां, साइन, बीटा, कॉस, गामा, तो, माइनस, पलस, वार, कर जागा, यहां पर, साइन, बीटा, कॉस, गामा, यहां पर, साइन, बीटा, कॉस, गामा, यहां पर साइन बीटा कोस गामा और इधर है आपका लेम्डा जाइन अल्फा साइन बीटा कॉस गामा तो यह पूरा टर्म कर जाये गाया यानि की लेम्डा का वैलू क्या घहां पे ड़े निघ्र समझ गहें